गर्मी की होगी अब छुटी, घर बैठे मंगाए, कूलर पंखा और घरेलू वाइरिंग के समान, फ्री होम डिलिवरी के साथ, हेवल्स, अंकर फिलिप्स और क्रॉम टॉम के एक मात अधिकरित विक्रेता, मनीश इंफो कॉम एन मोबाईल, मगदुम सराई मोर सिवान, सिवान जिले से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, जहां पर नौतन थाना इलाके के मुरार पट्टी में दो पक्षों में यमिनी विबाद हुई है, और इस यमिनी विबाद में जम कर लाठी डंडे चले हैं, जिसमें तकरीबन दस लोग गंभी रुप से घायल बताया बताया जा रहा है कि कई वर्सों से जमीन का भी बाद अस्थानिये मुखिया जो मुरार पट्टी पंचायत के मुखिया हैं अशोक यादो और एक दूसरे पक्ष हैं उन लोगों के द्वारा चल रहा था और उसको लेकर के आज इस्तितिया हो गई कि दोनों पक्षों के बी यह लाया गया है आप तस्वीरों में साफ तोर पर देख सकते हैं कि कैसे यहां पर यो अस्थानिये मुरार पट्टी पंचायत के जो मुखिया हैं अशोक यादो वो गंभी रूप से घायल हैं और उनके साथ कई लोग घायल हैं जिनको जिनके इस्तिती नाजुक बनी में एक बड़ा संघर्स हुआ है जो की नौतन थाना इलाके के मुरार पट्टी गाओं की घटना है और इसको ले करके वहां के अस्थानिया पुलिस भी अब सकते में आ गई है और उन आरोपियों को पकड़ने के लिए शाप्यमारी भी कर रही है क्यों घटा किया है? कम घब हैं आपके तरफ से आठ नौने नों अगिवाद का कारण जमीन था। जमीन में उपने जमीनुट कर रहे था वोगया खाब थे लो में वह के जमीन। स्में जिसने का कंगा सब्सारा हम लोग के और उनों बार हम लोग commence और वहां परतारी हो और वहां पर काम हम लोगे जो हो रागा था इसको रचा वर्षास आपना वह पटा दिखाई है ये मेरा नाम गोविन्या